दोस्तों वेलकम है आपका हमारे YouTube channel Health Tips With Malik में। दोस्तों गर्मियों का मौसम आ गया है। गर्मी यानी कि पसीना आना, दिन भर सुस्ती रहना, खाने पीने का दिल ना करना और पानी से खास लगाव हो जाना। इसके अलावा सेहत से जुड़ी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स तो इन दिनों आम प्रॉब्लम है। इन सबसे बचने के लिए जरूरी है चुस्ती फुर्ती बनाए रखना और दिनचर्या में खास बदलाव लाना। तो आज हम आपको कुछ ऐसे जरूरी टिप्स के बारे में बताएंगे जो आपको इस भीषण गर्मी और बढ़ते हुए टेम्परेचर में आपके शरीर को ठंडा और तरोताजा रखने में मदद करेंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखें क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव है। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सबसे पहले धूप से सुरक्षा रखना। गर्मी में सबसे जरूरी और पहला टिप्स यही है कि आप धूप में निकलते वक्त सुरक्षा का पूरा ध्यान रखें। सुबह 10 से शाम 4 बजे के बीच में जरूरी काम न होने पर धूप में जाने से बचें। अगर जरूरी हो तो शरीर को पूरी तरह ढक कर रखें। कैप, सनग्लास और सन स्क्रीन क्रीम का इस्तेमाल जरूर करें। लिक्विड पदार्थ ज्यादा लें। गर्मी के मौसम में ठोस डाइट की बजाय लिक्विड पदार्थ ज्यादा लें, जैसे ठंडा पानी, नींबू पानी, नींबू शिकंजी, शरबत, फलों का रस, छाछ, लस्सी ज्यादा मात्रा में लें। इनसे बॉडी में तरावट बनी रहेगी और एनर्जी लेवल भी बना रहेगा। ठंडी तासीर वाली चीजें खाएं। गर्मी के साइड इफेक्ट से बचने के लिए ठंडी तासीर वाली चीजों को खाना चाहिए। बेल का शरबत, आंवला और कच्चे प्याज को भोजन में जरूर शामिल करें। खाने पीने की चीजों को गर्म ठंडे के आधार पर नहीं बल्कि उनकी तासीर के आधार पर पहचानना चाहिए। जैसे आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक और बर्फ का गोला ठंडा होने पर भी शरीर की गर्मी को बढ़ा देते हैं। हल्के फुल्के कपड़े पहने। गर्मी में कूल रहने के लिए आप हल्के रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करें। हल्के रंग आंखों को ठंडक पहुंचाते हैं। गर्मी के मौसम में कॉटन, शिफॉन, जॉर्जेट, क्रेप जैसे पतले और हल्के कपड़े पहनें। ताज़ा और पचने वाला खाना खाएं। हल्का, ताज़ा और जल्दी पचने वाला खाना खाएं। जितनी भूख हो उससे कम खाना खाएं और पानी ज्यादा पिएं। रसीले फल जैसे तरबूज, खरबूजा, आम, संतरा, अंगूर आदि लें। इनसे पेट भी भरेगा और ये बॉडी में पानी की जरूरत को पूरा करेंगे। धूप में फिजिकल वर्क कम करें। धूप में फिजिकल वर्क ज्यादा करने से बॉडी से पसीने के रूप में पानी और मिनरल्स ज्यादा मात्रा में निकलते हैं। इससे बॉडी में पानी और मिनरल सॉल्ट्स की कमी हो जाती है। ऐसी कंडीशन में ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं और साथ में नींबू शिकंजी का इस्तेमाल जरूर करें। नींद पूरी लेते रहें। गर्मी के मौसम में नींद पर्याप्त मात्रा में और गहरी नहीं होती, जिस वजह से बॉडी में थकान बनी रहती है, जो चिड़चिड़ेपन को बढ़ा देती है। इसलिए जब भी आराम करने की जरूरत महसूस हो, आराम करने की कोशिश करें। एक्सरसाइज पर ध्यान दें। गर्मी और उमस में किया गया थोड़ा सा वर्कआउट भी शरीर को थका देता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि एक्सरसाइज को छोड़ दिया जाए। हल्की एक्सरसाइज, आसन, ध्यान, योगा को करें या फिर मॉर्निंग वॉक करके भी आप इसकी पूर्ति कर सकते हैं।
नेचर यानी प्रकृति से ठंडक लें। सुबह जल्दी उठकर और शाम को टहलते हुए आप नेचुरल ठंडक को महसूस करें। पौधों को पानी पिलाएं, हरी घास पर नंगे पैर चलें, रंग बिरंगे फूलों को निहारें, शुद्ध और खुली हवा में गहरी सांस लें। इसके अलावा गर्मी के मौसम में नेचुरल पैलेस पर घूमने जरूर जाएं। जब भी गर्मी में बाहर जाएं, ठंडा ड्रिंक पीकर निकलें। घर आने के बाद अपने चेहरे को ठंडे पानी से धोएं या फिर स्किन पर बर्फ की मसाज करें। इससे आप काफी तरोताजा महसूस करेंगे। तो दोस्तों, इन टिप्स को फॉलो करके आप इस भीषण गर्मी में अपने शरीर को ठंडा और तरोताजा रख सकेंगे। दोस्तों, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो सपोर्ट करने के लिए हमारे YouTube channel health tips with Malik को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।